हमारे अंदर सबसे बड़े दो डर होते हैं। पहला, कुछ बिगड़ गया तो क्या करेंगे, इस वजह से हम कोई कदम ही नहीं उठाते। और दूसरा, मौत का डर। हमको लगता है कि अभी जैसे पैंडेमिक हुआ, हमको कुछ हो गया तो हम क्या करेंगे, जबकि हम जन्म जब लेते हैं तो हमारे अंदर सांसें ईश्वर डालता है, हम कुछ नहीं करते। इसी तरह हमारा मृत्यु कैसे होगी ये ऊपर वाला तय करता है, हम नहीं तय करते। इस डर को बिल्कुल मन से निकाल दीजिए। जब जो होना होगा वो ऊपर वाला, कुछ चीजें जन्म मृत्यु कम से कम वैसे तो हर एक चीज हमारी तय है पहले से, लेकिन फिर भी जन्म और मृत्यु ऊपर वाला ही तय करता है। इसके बाद भी जानते हुए कुछ लोग इतना ज्यादा डरते हैं कि भाई ऐसी कोई दवा तो बनी नहीं है कि आप खा लोगे तो हमेशा के लिए अमर हो जाओगे, और अगर आपको मिल जाए तो आप खा लीजिए। तो जब ऐसा नहीं हो सकता है, जो चीज हमारे बस में नहीं है, हमारे हाथ में नहीं है, तो उसको मन से निकाल दीजिए। दूसरा, एक दिन सबकी मृत्यु होना है, अगर हम इस बात को स्वीकार कर लेते हैं तो इस बात का डर हमारे मन से खत्म हो जाता है। दूसरा डर जो है कि हम कुछ करेंगे और गलत हो जाएगा, तो हम इंसान हैं, परफेक्ट नहीं है कोई भी, गलतियां इंसानों से होती है, हो सकता है कि कुछ गड़बड़ हो जाए, पर अगर इस डर से हम कुछ करेंगे नहीं तो हम कभी कुछ सीख भी नहीं पाएंगे और हम जहां थे उसी जगह रह जाएंगे और दुनिया में लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं। हमारे घर की आर्थिक स्थितियां, हमारे घर की और कोई दूसरी स्थितियां जो हम सुधारना चाहते हैं वो हम कभी नहीं सुधार पाएंगे। क्यों? क्योंकि हम डर को लेकर के बैठे हैं कि अगर कहीं कुछ गलती से गड़बड़ हो गई तो हम क्या करेंगे, कुछ गड़बड़ ना हो जाए। हाँ, हर काम को सोच समझ करके करिए, ये जरूर है, बिना विचार किए। अगर तैरना नहीं आता है और आपने छलांग लगा दी गहरे पानी में तो डूबना तय है। इसलिए कम पानी में पहले तैरना सीखते हैं, इसके बाद फिर छलांग लगाते हैं। तो पहले किसी चीज को समझिए जरूर, लेकिन समझने के बाद भी कुछ लोग इतना ज्यादा डरते हैं कि वो कदम ही नहीं बढ़ाते हैं, उनको करना ही नहीं है, बस वो एक चीज थोड़ा सा जो हर चीज में माइनस पॉइंट होता है उसी को लेकर के वो बैठ जाते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी मत करिए, अपने जीवन से सारे डर हटाइए और आगे बढ़िए, क्योंकि यदि हम आगे नहीं बढ़ेंगे तो निश्चित तौर पर है कि हम दूसरों से पीछे रह जाएंगे और दुखों का अंबार हमारे पास होगा।
सुख हमको नहीं मिल पाएगा। हम केवल और केवल दुखों के अंबार में बैठ जाएंगे, दुख के ढेर में बैठ जाएंगे। इसलिए डर खत्म करिए और आगे बढ़िए। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।